बहुत ही गंदा टाइप का इंडस्ट्री है। मतलब पवन की बुराई है क्या कि वो जो है ना गुस्सा उसको बहुत जल्दी आता है। अगर मुस्कान मेरे साथ है तो मुस्कान मेरे ही साथ रहेगी। पवन ने कितनी बार तुम पे हाथ उठाया? नशे की हालत में शायद एक बार उन्होंने Akshara को धक्का दे दिया था। चार चार केस मैडम करके रखी हैं, काहे का केस होता है भैया? बिना मत अच्छे पल भी बिताती हैं, उसके बाद केस भी करती हैं। चाचू बोलती थी ना जी शुरू में, तो चाचू थी पैर छू ही लेती तो क्या होता? कंट्रोल होने वाली थी नहीं, तो रह के इधर डेट मारे तो रह के उधर चली जाती थी।
उस टाइम जो चार सौ रुपए पे pawan singh आ गए वो कौन था जिसकी वजह से हुआ?
कौन हो सकता है जिस समय एक बार तिरसठ रुपया बैंक बैलेंस हो गया था इनका।
तो ये पैसे कौन खर्च कर रहा था?
तो सिवाय Akshara के बाकी और कोई है ही नहीं उनके जीवन में दुश्मन।
मुझे रखैर बना के रखना चाहते थे और मैं वो नहीं बनना चाहती।
हाँ, तो तुम क्यों रहना चाहती थी? बातें ऐसी हैं जो हम मीडिया में बोल भी नहीं सकते हैं, और वो ये करता था वो करता था, तो आप क्या करती थी वो भी हम जान चुके हैं, तो इसलिए मुंह नहीं खुलवाना चाहिए।
हम्म। हम्म। बताना।
लुटेरे हसीनी की तरह लूटा होगा।
हम्म।
पवन जी के जैसा पैर छू छू के लोगों को प्रणाम करना पड़ेगा। गांव की सीधी सादी लड़की से अब जीवन में कभी कोई आएगी तो आएगी।
नमस्कार, स्वागत है आपका citypostlive में। मैं हूं मुस्कान और आज हमारे साथ है वीना मानवीय जी। यहाँ महिला विकास मंच की काफी जाना माना चेहरा है और pawan singh के कंट्रोवर्सी में इनका नाम काफी ज्यादा आया है। कभी ज्योति सिंह का नाम लेती हैं तो कभी akshara singh का नाम लेती हैं और अब pawan singh की दीवानी दिख रही हैं। तो चलिए जानते हैं क्या कुछ कहना है इनका। अभी सुनने में आ रहा था कि akshara singh के सपोर्ट में आप आई थी, I support akshara singh का चला था, ज्योति सिंह के सपोर्ट में आप आई थी और आपके द्वारा ही कहा गया था कि pawan singh को आप सपोर्ट नहीं करती हैं, सबको पता है वो कैसे हैं। अचानक ऐसा क्या हुआ कि आपको देखा गया pawan singh के साथ और फोटोज वायरल हो रही हैं आपकी, क्या है पूरा मामला, क्या है?
देखिए, ऐसा है कि हम पॉलिटिक्स तो हमें करनी नहीं है और ना मेरे को यूट्यूब चैनल है जो अपना चैनल चमकाना है। हमारा काम जो है फैमिली काउंसलिंग को ठीक करना, घरेलू हिंसा पे हम लोग काम करते हैं। तो घरेलू हिंसा में एक पक्ष जब आप सुनेंगे, चूंकि वो लोग स्टार थे, आप आए दिन मेरे ऑफिस में गरीब लोग भी आते रहते हैं, तो पत्नी का सुन लिया, फिर पति चार दिन बाद आ रहा है तो उसको जब तक नहीं बुला लेते तब तक पत्नी को निर्णय नहीं देते हैं।
हम्म।
तो उसी तरह दोनों का सुना था हमने, जब तक दोनों का सुना और सोशल मीडिया में जो लोग बोल रहे थे और हम जैसे सुन रहे थे तो हमें डेफिनेटली सिंपैथी हो रही थी।
हम्म।
तो बीइंग अ ह्यूमन बीइंग तो वही बोलेंगे ना, एक पक्ष जब देखा एक पक्ष की बात की, टाइम लग गया अलग बात है, जब दूसरे पक्ष में पहुंचे तो दूसरे पक्ष की बात हो रही। क्या जब ज्योति ने Akshara वाली बात कही थी तो क्या मैं उस वक्त ज्योति पे रिएक्शन नहीं दिखाई थी?
हम्म।
मैंने ये कहा था कि ज्योति ने गलत किया, उसे इतने दिन बाद गड़ा मुर्दा नहीं उखाड़ना चाहिए।
हम्म।
जहां पे जो सही दिख रहा है वो बोल रहे हैं।
pawan singh के पास जाने का क्या मुद्दा था और क्या-क्या बातें हुई उनके आपके साथ?
देखिए, पवन जी के पास हम दिसंबर में ही चले जाते हैं, सत्ताईस से अट्ठाईस दिसंबर को, लेकिन हमारा कार्यक्रम था, हम लोग व्यस्त थे। जैसे ही प्रोग्राम खत्म हुआ तुरंत मैं सबसे पहला टास्क था हमारा कि एक तरफा जो बयान चल रही है तो इसमें हद तक क्या है ये भी तो देखना होगा। क्या सच में pawan singh कैरेक्टरलेस व्यक्ति है?
हम्म।
क्या सच में pawan singh जो है वो लड़कियों का शोषण करता है। तो क्या ये जानना हमारा फर्ज नहीं था क्या? बिल्कुल हमें जानना चाहिए था और समाज को बताना भी चाहिए था। तो जितनी भी लड़कियां उनके जीवन में रही हैं, तो सबका अपना अलग अलग इतिहास रहा है। लोग आते गए, चलते गए, आते गए, चलते गए। कोई एक अगर ये बोल दे अब कि इन्होंने मुझे धोखा दिया, तो ऐसा तो उन्होंने किसी के साथ नहीं किया।
हम्म। हम्म।
जैसा मैं देख के आ रही हूँ दो दिनों में, मैं उनके पुराने कुछ दोस्तों से भी मिल के आ रही हूँ जो लेडी दोस्त हैं, उनकी बातें भी सुन के आ रही हूँ मैं, टेलीफोनिक ही सही, तो काफ़ी हैप्पी हैं, सबसे उनकी बातें होती हैं, सिवाय Akshara के बाकी और कोई है ही नहीं उनके जीवन में दुश्मन। सारे लोग उनके साथ अभी बातचीत करते हैं, दोस्त की तरह रहते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है।
बात करके क्या लग रहा है कि जो ज्योति सिंह के साथ pawan singh वापस आएंगे या नहीं आएंगे?
नहीं, मुझे नहीं लगता कि अब आएंगे। एक कोशिश थी हमारी कि आ जाए, लेकिन शायद मुश्किल है आना। और ज्योति खुद भी नहीं आना चाहती है यार, ऐसा नहीं है कि ज्योति एकदम हंड्रेड परसेंट आना ही चाहती है। वो बस एक प्रेशर पॉलिटिक्स है, प्रेशर क्रिएट होता है। इतने खराब रिश्ते होने के बाद जब चार साल किसी मर, यहाँ चार दिन अगर चार महीने अलग हो जाते हैं हस्बैंड वाइफ, तो उनका घर बसना मुश्किल हो जाता है। चार साल बाद कहाँ से बसेगा? मजाक थोड़ी है, जीवन है ये।
तो जो लोग कह रहे हैं कि आपके प्रोग्राम में akshara singh नहीं आई, इसलिए आप गुस्से में जाके pawan singh के सपोर्ट में देखी हैं।
अरे तो मेरे प्रोग्राम में तो अनिल जी भी नहीं आए थे, मेरे प्रोग्राम में सम्राट चौधरी भी नहीं आए थे। Akshara से हमको क्या लेना देना, प्रोग्राम में आए या ना आए, उसके प्रोग्राम में आने से ही मेरा प्रोग्राम सफल होना था या जाने से नुकसान होना था, ऐसी कोई बात ही नहीं थी। Akshara नहीं आई इस बात का दुख जरूर है हमें, लेकिन उससे ज्योति और पवन का क्या लेना देना, वो दोनों तो मियाँ बीबी हैं।
हम्म। हम्म।
आ, पवन भी मेरे प्रोग्राम में आने वाले थे, अगर उनका बर्थडे नहीं होता तो pawan singh भी मेरे प्रोग्राम में आते, लेकिन संजोग वक्त पांच को उनका बर्थडे था।
हम्म। हम्म।
मैं पवन जी के बर्थडे में इन्वाइटी भी थी, मुझे वहां बुलाया जा रहा था मुंबई, लेकिन मैं नहीं जा सकी। तो ऐसा थोड़ी है कि Akshara नहीं आई तो ऐसा पवन जी भी नहीं आए तो उनको भी मैं ट्रोल कर दूं, ये कोई मतलब है?
हम्म।
प्रोग्राम में नहीं आया, शिवेश बेचारा आके बैठे रह गए, लेकिन मैं उनको बुला नहीं पाई। तो ऐसा ये प्रोग्राम से तो कोई लेना देना Akshara का है ही नहीं।
हम्म।
हाँ, इससे जरूर लेना देना है कि Akshara कमिट करके, बाकी लोग तो बोल दिए किसी का बर्थडे, किसी का पूजा, किसी का पाठ, कोई शहर में नहीं, लेकिन Akshara कमिट करके नहीं आई। तो जैसे लोग बोलते थे मुझे, जैसे ही मैं Akshara के सपोर्ट में आई थी तो बहुत गालियां मुझे पड़ी थी, बहुत गालियां, मतलब गंदी गंदी गालियां लोग दे रहे थे मुझे, तो तब भी मैं सपोर्ट कर रही थी कि नहीं लड़की है साथ देना है।
हम्म।
लेकिन अब तो मुझे एहसास हो गया ना कि नहीं, लोग जो बोलते हैं वो सही बोलते हैं उसके बारे में।
तो Akshara Akshara singh को लेकर आपकी टिप्पणी क्या है, फाइनल टिप्पणी जो लोगों को पता चले कि वीना मानवी क्या सोचती हैं akshara singh को?
अरे टिक्का टिप्पणी देने की कोई जरूरत नहीं, मैं क्यों उसका बुरा चाहूंगी, मैं उसकी दुश्मन थोड़ी हूँ। वो अपने कैरियर में आगे बढ़ रही है, बढ़े, उसने जो किया, जिसके साथ किया, उससे बेटर आत्ममंथन कौन कर सकता है?
हम्म।
और ये बताइए, आत्मा बहुत पवित्र चीज होती है और आत्मा कभी किसी का झूठ नहीं बोलता है।
हम्म।
तो मेरे बोलने और ना बोलने से क्या फर्क पड़ेगा, उसका आत्मा जानता होगा कि उसने क्या किया। अब तो हम सब कुछ जान के सुन के चले आए ना।
हम्म।
तो सब समझ रही होगी कि हाँ
तो आपकी बातें pawan singh से akshara singh को लेकर भी हुई होगी, ज्योति सिंह को भी लेकर हुई होगी।
सबको लेके हुई है। दो तीन जितनी उनके जीवन, उनके कॉलेज लाइफ से, उनके स्ट्रगल लाइफ से जितने लोग आए गए और आज जो है सब तक मेरी बात हुई है।
तो akshara singh ने अपने रिसेंट पॉडकास्ट हम्म। हम्म। akshara singh ने रिसेंट पॉडकास्ट में बहुत कुछ बोला है pawan singh को लेकर कि pawan singh मुझे रखैर बना के रखना चाहते थे और मैं वो नहीं बनना चाहती।
हाँ, तो तुम क्यों रहना चाहती थी? चार साल जब तुम रही, चार साल तक तुमको नहीं लगा कि तुम उनके जीवन में क्या बन के रह रही हो?
हम्म।
तुम शादी नहीं होने देती यार। तुम जो तांडव शादी के बाद शुरू की वो तांडव शादी के पहले कर दी रहती। कोई कमी तो नहीं था तुम्हारे जीवन में, सुखी थी, संपन्न थी, तुमने ही बॉन्ड बना के रखा था।
हम्म।
दोनों के बीच में एक एग्रीमेंट बना हुआ है कि हम एक अच्छे दोस्त की तरह रहेंगे, हमारा कोई पैसे में कभी लेना देना नहीं रहेगा, हमारी कभी शादी वादी को लेके कोई दोनों में कमिटमेंट नहीं था। चूंकि धोखा जीवन में बहुत खाए थे पवन पहले, तो इन इनके दोस्ती में आने के पहले दोनों के बीच में एक एग्रीमेंट भी हुआ है और बॉन्ड भी बना है।
मतलब शादी वादी तक का नहीं था, बस रिलेशनशिप था।
नहीं नहीं, बस only they are friends, they are working together, ऐसे करके बॉन्ड है उन, उनके बीच में। जब बॉन्ड ऑलरेडी बना रही थी तो उसी दिन नहीं बॉन्ड बनना चाहिए था।
हम्म।
तो सारी चीजें हम भी तो देख के आ रहे हैं, ऐसा थोड़ी है, देखने ही तो गए थे कि आखिर माजरा क्या है।
हम्म। तो पूरा क्लियर करके आई हैं कि क्या कहानी है Akshara, पवन और ज्योति सिंह का जो भी था।
पूरा कहानी, बहुत सारी बातें ऐसी हैं जो हम मीडिया में बोल भी नहीं सकते हैं और बोलना भी नहीं चाहिए।
हम्म।
हर कोई अपने जीवन में आगे बढ़े, सुखद रहे। लेकिन हाँ, अब जो ये रायता फैला रहे हैं सब लोग, ये लोग को चुप हो जाना चाहिए, क्योंकि जब अपने घर, क्या घर शीशे के होते हैं तो दूसरे पर पत्थर नहीं मारते हैं।
हम्म।
तो इनकी भी हिम्मत की दाद ही देनी पड़ेगी कि बैठ बैठ के जो है इतना आप बोलती हैं कि हमको ये करता था वो करता था, तो आप क्या करती थी वो भी हम जान चुके हैं, तो इसलिए मुंह नहीं खुलवाना चाहिए।
हम्म। बताना चाहिएगा, थोड़ा कुछ रोशनी डालना चाहिएगा।
नहीं नहीं, बताना क्या, एक वक्त ऐसा आ गया था कि उनका एटीएम चार सौ रुपए पे हो गया था pawan singh का, और मतलब उनके पास इतने भी पैसे नहीं थे कि वो अपने घर का ईएमआई भर सके।
pawan singh का एटीएम 400 पे।
तो अब इससे ज्यादा एग्जाम्पल क्या बताएं, क्योंकि देखिए pawan singh पढ़े लिखे नहीं है, जैसा कि उन्होंने बताया कि दीदी हम पढ़े लिखे नहीं है, इसका फायदा सब बहुत उठाया।
हम्म।
वो अपना एटीएम, क्रेडिट कार्ड जो भी होता है वो खुद अपने पास कुछ भी नहीं रखते हैं। वो जो भी उनके जीवन में जिस वक्त रहती है उसी पे हंड्रेड परसेंट भरोसा करके उसी को सारा कुछ दे देते हैं।
हम्म।
तो उसी का नतीजा है कि चार सौ रुपया, एक बार तिरसठ रुपया बैंक बैलेंस हो गया था इनका।
तो ये पैसे कौन खर्च कर रहा था?
तो जो उनके पास रहा होगा वही, हम तो थे नहीं कि दीदी उड़ा दी पैसा।
कौन था उस टाइम जो 400 रुपए पे pawan singh आ गए, वो कौन था जिसकी वजह से हुआ?
कौन हो सकता है, जिस समय आया था उस साल का ईयर मिलाना पड़ेगा, जिस ईयर में हुआ था। तो
आ, आप तो बोल ही सकती हैं, आप तो बात करके आई हैं, तो वो कौन था? रोशनी डालिए नाम पे।
नहीं, रोशनी क्या डाले, जो था एक ही। अब चार साल पांच साल एकदम ह्यूज टाइम के साथ जो रहा होगा वही लुटेरे हसीनी की तरह लूटा होगा।
समय तो akshara singh ही थी pawan singh के साथ।
हाँ डेफिनेटली जो भी रहे होंगे वो किए होंगे। हम ये चीज उनसे पूछे नहीं कि किसने लूटा, बस उन्होंने अपना दिखाया कि देखिए दीदी एक समय ऐसा भी आया कि मैं पूरी तरह कंगाल हो गया था।
हम्म। हम्म।
तो ठीक है, जीवन है, जिसके पास रहेगा उसी से ना लोग लूटेगा, भिखारी लोग के पास कोई लूटने जाता है जी।
हम्म।
से भी किसी प्रकार से बात करते हैं तो आप जब गई दो दिन रही तो कैसा लगा आपको कि कैसे हैं वो?
किसी प्रकार से मतलब अच्छे पेशेंट
मतलब थोड़ा एटीट्यूड में रहते हैं, एरोगेंस में रहते हैं।
रूडली बिहेव करते हैं।
एकदम नहीं, एकदम नहीं। pawan singh ही पूरी अम, सर्कल में, जैसे मैं भोजपुरी इंडस्ट्री को बहुत नहीं जानती थी, लेकिन दो दिन में जो मैंने देखा समझा कि ये इंडस्ट्री बहुत ही गंदा टाइप का इंडस्ट्री है। मतलब यहाँ पे बहुत लोग आते हैं, हर चीज़ ओपन होता है, फिल्म इंडस्ट्री में तो होता ही है, ये भी उसी तरह का।
हम्म।
तो यहाँ पे क्या है ना, बहुत नॉर्मल। आज बाकी के स्टार को देख लीजिए, सबके दोस्त छूट गए, लेकिन पवन जी तो आज तक अपनी दोस्ती निभा रहे हैं। अपने हर दोस्त को उन्होंने बनाया, कितने तो पुराने वहां फ्लैट पे भी थे उनके। तो पवन ने कभी किसी को, मुझे नहीं लगता कि जो मैंने 48 घंटे में जाना, मुझे नहीं लगता कि वो लड़का किसी को धोखा देता होगा।
हम्म।
लोग उसको लूट के भाग जाता होगा, अलग बात है, धोखा देता होगा। और एक चीज खराब है पवन की, मैं तारीफ नहीं कर रही हूँ, जो बुराई है वो भी बोलूंगी।
हम्म। हम्म।
पवन की बुराई है क्या कि वो जो है ना, गुस्सा उसको बहुत जल्दी आता है। अगर मुस्कान मेरे साथ है तो मुस्कान मेरे ही साथ रहेगी।
हम्म। हम्म।
तुम्हारा हिम्मत कैसे हुआ उधर देखने का?
मतलब पॉजिटिवनेस ज्यादा है।
पॉजिटिवनेस, एकदम पागलों की तरह वो इंसान प्यार करता है लोगों से।
अच्छा, सुनने में आया था akshara singh पुराना र्यूमर था कि वो अ, पीटे हैं, फिजिकल असॉल्ट भी करते हैं।
गलत बात, बिल्कुल गलत बात। ये बात मैंने ज्योति से भी पूछी है, अम, दीपक जी के सामने पूछी अभी।
हाँ।
बोली अच्छा अभी सब लोग यहाँ हैं, तुम सच सच बताओ पवन ने कितनी बार तुम पे हाथ उठाया? सब लोग थे बैठे हुए। तो नहीं, नहीं उन्होंने मारा नहीं, बस गुस्से में ऐसे हाथ उठा देते थे। तो अरे ऐसे पति पत्नी का रिलेशन है, अरे तुमको पीटा नहीं ना भाई, पीटता तब एक बात होती, बिना पीटे रायता फैल रहा है कि हमको मारते थे, पीटते थे, ये करते, ये सब गलत बात है। नहीं किसी को नहीं पीटा, जो बोल रही है बैठ के उसको भी कभी नहीं पीटा।
हम्म।
हाँ गुस्से में जैसे गुस्सा आया टेबल तोड़ दिया, गुस्सा आया सामान उठा के, मतलब वो अपना गुस्सा सामान नहीं नहीं नहीं, वो महिला बोले मैं कभी नहीं, कभी अम, नशे की हालत में शायद एक बार उन्होंने Akshara को धक्का दे दिया था, गुस्सा हुआ था तो धक्का दे दिया था बस।
मतलब इंसान, मतलब महिलाओं पे नहीं निकला गुस्सा। हम्म।
तो ये चीज खुल के बताया उन्होंने कि एक बार धक्का दिए थे दीदी, बस हमको याद है। कभी पूछेगा उससे भी पूछेगा कि कभी एक थाप हाथ भी उठाए हैं उस पर कभी हम।
हम्म।
और जो वो बोल रही हैं कि कहते हैं कि पैर छू के मेरा प्रणाम करो,
हाँ, ऐसे अगर पैर छू लेते बहुत गंदा गंदा शब्द बोलते थे।
अरे तो तुम चाचू बोलती थी ना जी शुरू में, तो चाचू थी, पैर छू ही लेती तो क्या होता? अगर बोलते थे तो गुरु है अपना, तो गुरु है तो फिर पैर छू लिए, तो छू लिए पैर तो क्या दिक्कत है?
हम्म।
उनको लगता था कि भाई अगर, मुझे नहीं लगता कि पैर छू, तुमको इस बात का एरोगेंट क्यों था जिसको तुम अपना सब कुछ समर्पित कर दी हो।
हम्म।
प्यार तो इतना अंधा होता है, प्यार से पवित्र चीज कुछ है दुनिया में? अगर वो पैर छू लेती तो क्या हो गया, ये कोई बात है? बोले होंगे कभी कि मेरा पैर छू लिया करो आके, पब्लिक प्लेस में पैर छुआ करो, तो बोले होंगे, तो ये कोई आम बात है, ये कोई शिकायती बात करने में इसमें मुझे नहीं लगता ये कोई शिकायती लफ्ज।
हम्म। हम्म।
पैर तो आपके भी pawan singh जी छूते हुए फोटो वायरल हो रहा है आपका।
तो अब क्या करें हम, उनको जाके जबरदस्ती बोले कि तुम मेरा पैर छुओ, ये नहीं। जो देखिए, जो आदमी जैसा है वो अपने जीवन में वैसा ही चीज चाहेगा।
हम्म।
अब वो अपने से बड़ों का पैर छूता होगा तो इसको भी लगता होगा कि Akshara मेरा पैर छुए, फिर इसको भी लगता होगा। ये पवन की एक ही मात्र गलती थी कि Akshara जब भी उनके जीवन में रही होगी, जो मैंने समझा, तो वो उस पर अपना हंड्रेड परसेंट कंट्रोल करना चाहते होंगे।
हम्म। हम्म।
और ये तो कंट्रोल होने वाली थी नहीं, तो रह के इधर डेट मारे तो रह के उधर चली जाती थी, तो, तो उसी पे होता होगा ये लोग का बहस।
मतलब आप ये कहना चाहती हैं कि pawan singh को धोखा akshara singh ने।
अच्छा, एक चीज,
तीन तीन चार चार केस मैडम करके रखी हैं, काहे का केस होता है भैया? बिना मतलब मेरे यहाँ तीन लड़के बैठे हैं, अब सब पे केस हो जाएगा, ऐसा होता है क्या जीवन में? ऐसा नहीं होता। एक चलो किसी एक ने तुमको धोखा दिया होगा, तुम एक पे केस कर सकती, दूसरे पे केस, तीसरे पे केस, वो बेचारा, ये केस वो केसेस हैं जो सेक्सुअल हरासमेंट के केस हैं।
हम्म।
आप क्यों करती हैं भाई सब पे सेक्सुअल हरासमेंट? अच्छे पल भी बिताती हैं, उसके बाद केस भी करती हैं। ये ब्लैकमेलिंग नहीं तो और क्या है? ये गलत बात है ना। अभी तक मुझे ये सब नहीं पता था, अब मुझे पता चल गया तो मैं तो बोलूंगी ना। अरे भाई, हम समाज के लिए बने हैं, तो जो गलत है सो गलत है, क्लियर।
हम्म। चाहे वो महिला हो या पुरुष हो।
डेफिनेटली अगर पवन ने महिलाओं पे हाथ उठाया तो पवन भी गलत है, अगर किसी पे इस तरह की बातें हो रही तो वो भी गलत है।
हम्म।
नहीं कर रहे हैं।
क्यों करेंगे भाई आप?
हम्म।
आप एक पवन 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 गाना गा रही हैं बैठ के, क्यों एक पवन का ही गाना गाती हैं आप?
हम्म।
ऐसा तो नहीं कि पवन एक सिंगल व्यक्ति हैं आपके जीवन में आने वाले। पवन का यहां से यहां हाथ फटा हुआ था, वो बच्चा ऐसे करके हाथ दिखाया, यहां से यहां बड़ा एक्सीडेंट और इतना कटा हुआ, इतना कटा हुआ है उसका हाथ। वो उस दिन उसकी जान भी जा सकती थी। आप ही के गुस्से में रोड क्रॉस कर रहे थे, उधर से गाड़ी उड़ाते हुए उसके चली गई। ये सब कहानी नहीं आनी चाहिए समाज के बीच में।
हम्म।
अच्छा मैम, pawan singh के बारे में एक और र्यूमर फैला हुआ है कि pawan singh जो है कपड़े की तरह लड़कियों को बदलते हैं, इस पे कितनी सच्चाई है?
तो लड़की जाती क्यों है उनके पास? जब चलो पता चल गया कि ल-, pawan singh ऐसा व्यक्ति है, एक को पता चला दूसरे के बारे में, दूसरे को पता तीसरे के बारे में, तो दूर रहो ना।
हम्म।
स्टारडम सबको चाहिए कि उनसे सटेंगे तो चेहरा हमारा चमकेगा, पैसा सबको कमाना है। और जब वो pawan singh भाव देना बंद कर देंगे तो बदनाम करने भी यही उतर जाती हैं। अब भी तो कोई मत आओ उनके जीवन में, फिर लटकेगी दो तीन को।
अभी भी हैं कोई इनके जीवन में लड़कियां?
अभी भी pawan singh किसी को देख रहे हैं, डेट करने का सोच रहे हैं, कोई पसंद है उनको?
अभी तो मैंने देखा नहीं ऐसा कुछ, वहां नहीं देखे। वो सीधे बोले एकदम गांव की सीधी सादी लड़की से अब जीवन में कभी कोई आएगी तो आएगी। हम तो बोले भैया ओकरो नला हो गया, जीवन में बहुत सुख तुम भोग लिए, अब समझ में आ गया औरत का, हर तरह की औरत का समझ में आ गया।
तो शादी करना तो एक सोसाइटी के अंदर।
आप कुछ नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। जो बच-, लोगों की शादी नहीं होती उनका जीवन नहीं चलता है, नहीं करना चाहिए अभी इसको, कुछ दिन ऐसे ही रहना चाहिए।
pawan singh के बारे में आप ही पूछे ना, चुनाव के बारे में।
क्या लगता है कब वो मैदान में खड़े उतरेंगे, उस पर आपकी कोई बातें हुई उनसे?
अरे उस पर भी बातें हुई, अभी लोग उतरने दे तब ना, कोई उधर जाके भड़का दे रही है, कोई उधर जाके भड़का दे रही है, उसका कैरियर तो ऐसे ही खत्म कर रहे हैं पॉलिटिकली सब।
Akshara singh भी पॉलिटिकल पार्टी एक ज्वाइन की है।
हाँ तो अच्छा है, भगवान करे खूब अच्छे इलेक्शन में वो तरक्की करें, लेकिन जिस हिसाब से थोड़ी सी उनको एरोगेंसी अपनी कम करनी पड़ेगी, झुकना सीखना पड़ेगा, पवन जी के जैसा पैर छू छू के लोगों को प्रणाम करना पड़ेगा, तभी वो नेता बन पाएंगी। ऐसे थोड़ी झूठा कमिटमेंट करके नेताजी पहुंचे ही नहीं, नेता बनेंगे कैसे?
तो आप सुन रहे थे वीणा मानवी को, इनका कहना है कि ताली एक हाथ से नहीं बजती है, ताली दोनों हाथ से बजती है और इनका बहुत कुछ है बातें जो ये कह रही हैं ऑन कैमरा नहीं बता सकते हैं। कहा जा रहा है कि Akshara लाइमलाइट कंट्रोवर्सी नाम यूज कर रही हैं pawan singh का, और pawan singh ने काफी कुछ इनको दिखाया है और बहन के रूप में देखा है और काफी कुछ बताया भी है। तब तक के लिए बने रहे।